सर लास्ट क्लास का एक बार फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं, क्या क्या कर लिया था, फिर हम क्वेश्चन पे आएंगे। सर लास्ट क्लास में देखा था हमारा एक चैप्टर है that is redemption of debenture. इसके अंदर हम क्या क्या टॉपिक्स करने वाले हैं, एक तो लमसम वाला जो कि चल रहा है, और Redemption जो कि लमसम वाला तो मान के चलो इंस्टॉलमेंट वही बात है, ये वाला कर लिया। अब जो इंस्टॉलमेंट में करते हैं उसका जर्नलाइज करना है, फिर हम लेजर के फॉर्मेट में करेंगे। तो आज जर्नलाइज देखेंगे, बाय कन्वर्जन भी आज ही कंप्लीट करेंगे, और ओपन मार्केट बाद का पार्ट रह जाएगा, और इंटरेस्ट। ठीक है, तो आज हमारा टारगेट है कन्वर्जन करना और इंस्टॉलमेंट करना, और वो भी इंस्टॉलमेंट में किस तरीके से, जिसके अंदर के आपके विदाउट अकाउंट वाले, ठीक है ना, विदाउट अकाउंट वाले करने हैं। ओके चलिए सर, आज उसके बाद हमने कुछ बेसिक चीजें देखी कि सर Redemption का मतलब पैसा वापस करना, कितने मेथड्स हैं Redemption के करने वापस करने के। तो हमने देखा कि सर सोर्स हो सकता है out of capital, out of profit, conversion. Out of profit में कोई दिक्कत नहीं है, आउट ऑफ कैपिटल के अंदर हमारा मेनली है। इसके बाद देखा जाए आउट ऑफ profit के अंदर सीआरआर बनाना, डीआरआर बनाना पड़ेगा, कन्वर्जन आउट ऑफ कैपिटल। इसके बाद देखा जाए तो आगे हमने क्या देखा था, अमाउंट कैसे होगा, कब हमें कितना बनाना है, तो दस परसेंट यहाँ पे डीआरआर का पॉइंट था कि हमें बनाना है, और दस परसेंट किस किस रूल के अकॉर्डिंग था ये सारा हमने देख लिया था। सोर्स क्या क्या होगा ये भी हमने डिस्कस कर लिया था, और कैसे हमें दस परसेंट करना है इससे रिलेटेड हमने जर्नल एंट्री भी देख लिया था कि सबसे पहले हम डीआरआर क्रिएट करेंगे, फिर डीआरआई बनाएंगे। डीआरआर मंथ के ईयर के एंड में होगा और डीआरआई स्टार्टिंग में हो जाएगा, और बैंक वगैरह के सबकी एंट्री हमें जैसे जैसे लास्ट क्लास में देखा था, लास्ट में डीआरआर टू जीआर करना होता है जब हंड्रेड परसेंट Redemption हो जाता है। आज हम एक क्वेश्चन देखेंगे, तो आज की क्लास उसी बच्चे को समझ में आएगी जिसने कि इस debenture चैप्टर की पहली क्लास देख ली हो, अदरवाइज फिर आपको समझ में क्लियर नहीं आने वाला ये, ठीक है ना। तो मैं ये तो हटा देते हैं बात, ठीक है।
आपके सामने एक क्वेश्चन है Redemption आउट ऑफ profit का। अभी हम पहले Redemption आउट ऑफ profit देखेंगे अच्छे से, फिर हम करने वाले हैं। और इसके अंदर मेनली ना क्वेश्चन को समझना और डेट बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है, यहाँ पे रोल प्ले करता है कई बार। कहता है Jai Bhagwan enterprises limited has balance चार lakh in profit and loss statement, यानी स्टेटमेंट profit एंड लॉस में टोटल चार लाख का है, टोटल चार लाख रुपए का यहाँ स्टेटमेंट है। The company decide forgo payment dividend, और कंपनी ने डिसाइड किया कि payment of dividend and कहता है फोरगो का मतलब छोड़ देगा, मतलब कंपनी ने डिसाइड किया भैया हम डिविडेंड नहीं देंगे। And instant utilise profit repay twelve percent debenture, यानी डिसाइड किया कि भैया हम डिविडेंड देंगे नहीं, लेकिन हम इस profit का इस्तेमाल करने वाले हैं ट्वेल्व परसेंट साढ़े तीन लाख debenture, यानी हमारे पास ट्वेल्व परसेंट थ्री फिफ्टी रुपीज का सिंबल है, ट्वेल्व परसेंट debenture rupees three fifty का, ध्यान रखिएगा। आगे कहता है तीस जून दो हज़ार चौदह को करने वाले हैं हम काम, तीस छः दो हज़ार चौदह को ये करेंगे, और इसका रीपेमेंट होगा हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम पे, that is आपका सिक्योरिटी प्रीमियम, इसके ऊपर हम दस परसेंट का पेमेंट करेंगे। Debenture इंटरेस्ट पेबल एनुअली, अब इंटरेस्ट की भी बात आ गई, every year and account are close, हर साल अकाउंट क्लोज होगा। The company also the balance DRR के अंदर आपके पास पहले से भी बैलेंस है, डीआरआर के अंदर कंपनी के पास पहले से दो लाख रुपए का बैलेंस है, ठीक है ना। Debenture redemption reserve account journalise the following transaction. तो आप एक चीज देखिए, नोटिस करिए कि हमें कहां से कहां तक करना है, कब Redemption हो रहा है। तो कंपनी ने बोला भैया मेरे पास एक स्टेटमेंट profit एंड लॉस में बैलेंस है और रीपे करेंगे और बारह परसेंट debenture है, that is तीस जून को करना है, और debenture इंटरेस्ट एनुअली, यानी सिर्फ एक साल का बताना है। हमें इशू की कोई बात नहीं कर रहा है यहाँ पे, हमारे पास debenture की रीपेमेंट की बात हो रही है। अभी एक इससे अगला क्वेश्चन भी करेंगे तो मैं इसको कंपेयर जब करूंगा तो क्लियरिटी मिल जाएगी आपको कि अच्छा किस सिचुएशन में कैसे कैसे करना है। अभी सिंपली हमें इसे रिडीम करना है। रिडीम करने के लिए सबसे पहले क्या बनाना पड़ेगा एंट्री के अंदर, अगर देखो तो याद होगा आपको कि सर सबसे पहले तो आप डीआरआर बना लो, ठीक है ना। सबसे पहले क्या बनाना होगा, डीआरआर। क्या दिया है, छोड़ो ना, मेरे पास जो क्वेश्चन है हम तो उससे हिसाब से चल लेते हैं। आपके बुक में सिमिलर क्वेश्चन मिल जाएगा तो आप कर लेना उसके हिसाब से। हमारे सामने जो क्वेश्चंस दिखेगा ना हम एग्जैक्टली उसके हिसाब से आंसर कर देंगे, और ऐसा ही क्वेश्चंस बुक में दिखेगा तो आपके लिए आसानी है, बल्कि प्रैक्टिस करके कर सकते हो।
चलो अब सबसे पहले हमें डीआरआर बनाना है। तो देखो हमें जनरली लॉ क्या कहता है, आपको कितने परसेंट डीआरआर बनाना है सर? दस परसेंट। और जबकि पहले से ऑलरेडी कहता है the company also has a balance two lakh and DRR account. तो देखा जाए तो हम ना एक तरीके से यहाँ पे टेन परसेंट से तो ऊपर का डीआरआर पहले से ही हमारे पास अकाउंट में बना हुआ है, समझना बात। तो अब हमारी इच्छा है कि हम डीआरआर बनाएं या ना बनाएं, टोटली डिपेंड ऑन मी कि हम डीआरआर को बनाएंगे या फिर नहीं बनाएंगे। अगर डीआरआर बनाते हो तो टेन परसेंट तो बना हुआ ही है। अब टेन क्या, मैं अगर मान लूं कि हमें साढ़े तीन लाख का, दो लाख का डीआरआर बना रखा है और टोटल debenture साढ़े तीन लाख का है, तो कितने परसेंट पता है हमने बना रखा है पहले से, इंटू हंड्रेड। तो अगर इसको मैं कैलकुलेट करूं तो दो लाख थ्री फिफ्टी इंटू हंड्रेड, तो ये हमारा फिफ्टी सेवन परसेंट बना हुआ है डीआरआर। तो हमें टेंशन नहीं लेना डीआरआर बनाने का। लेकिन फिर भी कहता हूँ सर डीआरआर अगर हम बनाना चाहें तो कितना बनाएंगे, फिर आप हंड्रेड परसेंट बना लो डीआरआर। तो हंड्रेड परसेंट बनाने का मतलब डीआरआर कितना बना सकते हो आप, डेढ़ लाख और बना सकते हो। तो अगर मैं डीआरआर ना बनाऊं तब भी चलेगा, और अगर आपका मन कर रहा है बनाना तो आप बना सकते हो सर सरप्लस टू डीआरआर। अगर एंट्री को प्रोस्पेक्टिव से मैं बोलूं तो सर एक फ्लो बन जाएगा, बाकी आप इस क्वेश्चन में नहीं भी बनाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अब मैं हंड्रेड परसेंट डीआरआर बना लेता हूं, that is डेढ़ लाख का और बना लूंगा क्योंकि दो लाख का हमने पहले से ही बनाया हुआ है। अब डीआरआर के बाद ये एंट्री कब होगा सर, आपको इसने बोला कि आप तीस जून को रिडीम करोगे, तो डीआरआर हम इससे पहले इकतीस मार्च को बना लेते हैं, ठीक है ना। हम मान लेते हैं कि हमने इकतीस तीन को बना लिया, जब profit निकल के आया होगा, ये profit इकतीस मार्च को होगा। उसके बाद हमें डीआरआई करना है, तो क्वेश्चन ने ये तो नहीं बोला कि आपने डीआरआई भी कर रखा है, नहीं कर रखा, तो डीआरआई कर देते हैं। तो डीआरआई करने की एंट्री क्या होगी सर, हमारा डीआरआई टू बैंक। बता, कौन बच्चा बताएगा, कौन स्टूडेंट बता सकता है कि डीआरआई कितना करना है। डेट इसमें अभी प्रॉपर नहीं है तो मैं डेट भी प्रॉपर लिख नहीं रहा। बताओ डीआरआई कितना होना चाहिए, कितने परसेंट था ये, कितने परसेंट लॉ कहता था, पंद्रह परसेंट। टेन तो डीआरआर था, पंद्रह परसेंट, तो पंद्रह परसेंट किसका, साढ़े तीन लाख का, that is पंद्रह percent, five two five double zero, ये बना दिया। अब सर आपको पता था कि हमें debenture को Redemption स्टार्ट करने से पहले, debenture की एंट्री ड्यू करने से पहले हमें डीआरआई को बेचना भी होता है, ठीक है। तो एक बुकिश एंट्री टाइप का लगेगा आपको, तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है। तीस छह को मैंने तीस छह को एक एंट्री कर दिया, that is bank to DRI.
और क्वेश्चन ने आप देखोगे तो कहता है कि भैया इंटरेस्ट की भी पेमेंट हो रही है, तो ये जो डीआरआई है 5250। और क्वेश्चन क्या कहता है कि debenture जो the company has also balance ये कह रहा है और पेबल एनुअली 31 दिसंबर को क्लोज बुक्स ऑफ अकाउंट, तो इसके इंटरेस्ट की भी बात कर रहा है। तो एनुअली जब पेमेंट करेंगे तो हम जून में तो रिडीम कर लेंगे, तो दिसंबर कर रहे हैं तो 1 जनवरी एक एक से लेके 31 दिसंबर, तो हम पूरे साल का debenture का इंटरेस्ट पेमेंट करते होंगे। आप थोड़ा सा सोचना, जब मैं जून में रिडीम कर रहा हूं तो इसका मतलब 6 महीने का मुझे debenture का इंटरेस्ट का पेमेंट करना होगा। लेकिन इस इंटरेस्ट को पेमेंट हम अभी तो कर देंगे, लेकिन पी एंड एल में हम 31 मार्च को ही बुक करने वाले हैं इसको, ठीक है ना, साल के एंड में। तो सबसे पहले 15% बिल्कुल सही, फिफ्थ सेमेस्टर में, ओके, आज फिफ्थ सेमेस्टर का रिजल्ट भी कल ही आ गया था इनफैक्ट। तो चलिए अब आगे चलते हैं सर। हम 30/6 की बात कर रहे थे, तो अब हमें पहले सबसे पहले या तो आप इंटरेस्ट की एंट्री कर लेते हैं 30/6 को, ठीक है। 30/6 को इंटरेस्ट की एंट्री क्या करते थे, इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट टू किसको देना है इंटरेस्ट, debenture होल्डर। हमने बेसिक से एंट्री, और इसके ना दो तीन तरीके से इंटरेस्ट की अकाउंट करते हैं कि इंटरेस्ट ड्यू हो गया debenture पे, उसके हिसाब से कर देते हैं। कितने का इंटरेस्ट होगा सर, 6 महीने का निकालोगे किस पे सर, 3.5 लाख पे। तो 3.5 लाख पे रेट दे रखा है 12% और 6/12, तो कितना निकल के आता है बताओ, 3.5 लाख पे 12% 21,000। तो नाउ मैं 21,000 रुपए की एंट्री कर रहा हूँ सर, क्योंकि debenture होल्डर सारे रिडीम हो रहे हैं तो अभी पेमेंट भी करना बनता है, तो हम क्या करेंगे, debenture होल्डर टू बैंक। इसमें क्योंकि प्रॉपर डेट नहीं है इसलिए आपको कई बच्चों को लग सकता है सर डेट कुछ भी आ रहा है, ऐसे आ रहा है वैसे आ रहा है, तो आप डेट को इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगली क्वेश्चन जो करेंगे उसमें प्रॉपर डेट आ जाएगी आपकी, तो दैट इज 21,000। नाउ अब debenture होल्डर को बुला लेते हैं, तो हमारा 12% debenture उसके ऊपर जाएगा security premium to debenture holder, 12% debenture 3.5 lakh, उसके ऊपर security premium 10% that is 35,000, और आ जाएगा 385 का debenture होल्डर को पेमेंट। बताओ इस एंट्री में किसी को डाउट, ये भी 30 जून को होने वाला है। इसके बाद हम क्या करेंगे सर, debenture होल्डर और टू बैंक। अगर debenture होल्डर टू बैंक की बात करें तो कितना पेमेंट आएगा सर यहाँ पे, पूरे तीन पचास, तीन पिचासी, थ्री एटी फाइव।
थ्री एटी समझे यहाँ तक बात? कोई दिक्कत? इसके बाद आगे अगर देखा जाए तो अब एक एंट्री करना है सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने का। अब सिक्योरिटी प्रीमियम राइट ऑफ करने के लिए पी एंड एल का भी यूज कर सकते हैं और नॉर्मल अगर सिक्योरिटी प्रीमियम है तो उसका भी। तो हमारे पास पहले से ही प्रीमियम में चार लाख है, जिसमें से डेढ़ यूज हो चुका है। तो मेरा ये मानना है कि भाई हमारे पास इतने पैसे हैं कि हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक एंट्री करना पड़ेगा हमें सिक्योरिटी प्रीमियम, सॉरी एक एंट्री करना पड़ेगा हमारा statement profit and loss to security premium, ठीक है, और कितने का सर? पैंतीस हजार रुपए का। और एक लास्ट एंट्री, जैसे कि पूरे debenture रिडीम हो चुके हैं तो हमें DRR to general reserve. Exam के अंदर जो मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं ये डीआरआर आप पूरा लिखना है आपको, वैसे स्टैंडर्ड है डीआरआर लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बाकी कोशिश करिएगा कि आप पूरा का पूरा लिखें। आप बताओ डीआरआर में कितना जाएगा, क्योंकि हमारा टोटल डीआरआर में साढ़े तीन ही थे, कैसे? दो पुराने वाले भी, उसको भी तो खत्म करने हैं, तो दो पुराने और डेढ़ नए बनाए, तो ये पूरा का पूरा हमारा आंसर हो गया इसका। सर question में इकतीस दिसंबर गिवन है, हाँ इकतीस दिसंबर गिवन है question में, वो डेट थोड़ा सा इसमें question में प्रॉपर नहीं है, तो हमारा इकतीस दिसंबर बुक्स आर क्लोज हो रहा है, ठीक है। तो बुक्स क्लोज करने के लिए इसीलिए मैंने तीस, मैंने मार्च बोल दिया हो। लास्ट में एक और एंट्री कर सकते हो, कब? इकतीस बारह को, statement profit and loss to interest, कितने रुपए का सर? इक्कीस हजार का। ये एंट्री और पुट कर सकते हो। देखिए आप, किसी बच्चे को कोई डाउट है तो बताइए इसमें, किसी स्टूडेंट को कोई डाउट है तो बताइए। नो वॉइस, वॉइस तो क्लियर होना चाहिए। कितने बच्चों को वॉइस क्लियर नहीं हो रहा बता दीजिए। नहीं, 350 का 10% अगर पहले से नहीं होता ये दो लाख, तो हम सिर्फ 350 का 10% पैंतीस हजार बना देते और लास्ट में पैंतीस हजार भेज देते हैं।
सर पंद्रह लाख वाली एंट्री समझा दो। पंद्रह लाख वाली कोई एंट्री नहीं है, ये डेढ़ लाख है, क्योंकि मैंने क्या माना यहाँ पे कि हंड्रेड परसेंट डीआरआर बना रहा हूं, मेरा ये अजम्पशन है अपना। लॉ कहता है पंद्रह परसेंट। देखो साढ़े तीन लाख का debenture है और दो लाख पहले बना चुके हो, तो बचे कितना, डेढ़ लाख। तो हम डेढ़ लाख रुपए का और मैंने डीआरआर बना के यहाँ दिखा दिया। पाँच सौ है ये, चलो हाँ पाँच सौ है, क्लियर है यहाँ तक। डीआरआई में डाउट है तो डीआरआई देखो हमेशा पंद्रह परसेंट बनाना है, और कब बनाना है पंद्रह परसेंट, जस्ट Redemption से पहले आपके पास डीआरआई होना चाहिए, वो भी तीस अप्रैल तक। अगले क्वेश्चन पे चलें, उसके अंदर और डिटेलिंग में आपको पता चलेगा। सर वॉइस चली जा रही है तो रीजॉइन करना पड़ रहा है, वॉइस जा रही, मैं रिफ्रेश कर दे दूँ। अब चेक कर लीजिएगा, मैंने इंटरनेट थोड़ा स्विच कर दिया है, तो अब बता दीजिए फटाफट, फिर अगले क्वेश्चन पे चले। सर लैग हो रही है सर, लास्ट वाली एंट्री, लास्ट वाली एंट्री इंटरेस्ट जो करा था ना, इंटरेस्ट की तीन एंट्री सीखा था, उसमें से एक एंट्री ये है, इंटरेस्ट को स्टेटमेंट लॉस में ट्रांसफर कर देना, वो भी कब, जिस साल, जिस time financial books of account close होता है। बिल्कुल जो डीआरआर बनेगा ऑलवेज फेस वैल्यू पे बनेगा। हम साढ़े तीन लाख थ्री एटी फाइव दे रहे हैं, तो जो हमारा पैंतीस हजार रुपये प्रीमियम है उसका कोई लेना देना नहीं है, हमेशा फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग लेके चलेंगे। ओके।